नवमी के दिन जो सबसे पहली चीज़ हमने खाई वो था Maha navmi का प्रसाद। और मुझे मीठा खाना वैसे भी बहुत पसंद है और इस दिन खीर मिलता है और इसे मैं कभी भी मिस नहीं करता। तो हुआ ये था कि अष्टमी के दिन हम लोग रात में घूमने के लिए गए थे पूजा पंडाल, और हम लोग नवमी के दिन भोर में 5-6 बजे के आसपास घर वापस लौटे थे। तो इस वजह से हमें सुबह उठने में लेट हो गई थी, तो हमने डायरेक्टली दोपहर का भोग ही खाया। और इसके बाद फिर उस दिन शाम में हम लोग फिर से गए थे कुछ आसपास के पंडाल घूमने के लिए। और ये था नवमी का दिन, तो सब तरफ शोर था और भीड़ भी बहुत ज़्यादा था क्योंकि ये आखिरी दिन था। इसके बाद फिर दशहरा के लिए एक साल वेट करना था, तो इसलिए इस दिन काफ़ी ज़्यादा भीड़ थी और लोग भी बहुत ज़्यादा उत्सुक थे क्योंकि एक दो दिन और ही पंडाल रहने वाली थी। इस पंडाल की सीलिंग को सजाने के लिए इन्होंने बैम्बू यानी बांस से बनी हुई टोकरियाँ यूज़ की हैं। और ये वाला जो पंडाल ये भी काफ़ी यूनिक लग रहा था दूर से। जब मैं पास से इसको देखा तो मुझे समझ में आया इन्होंने पोस्टर्स यूज़ किया है। और इस पंडाल में dhak aarti हो रही थी, Maha navmi की स्पेशल dhak aarti. आप देख पा रहे होंगे पूरा जो पंडाल है वो धुआंधार है और अंदर पूरा ही वो धुनी का धुआं था और बहुत भव्य आरती हो रही थी अंदर में Maha navmi की। वो जो भैया ढाक बजा रहे थे ना, उनको काफ़ी ज़्यादा स्वेटिंग हो रही थी। इसके बावजूद भी वो अपने पैर के मूवमेंट्स कर रहे थे और थिरकते हुए वो ढाक कंटिन्यूसली बजाए जा रहे थे। तो कुछ इस तरह की एनर्जी होती है इस समय में जो हर तरफ फैली होती है और यही हमें सपोर्ट करती है ताकि हम लोग फास्टिंग भी कर लेते हैं और सारी चीज़ें इतनी इतनी अच्छी से कंप्लीट करके फाइनली हम Mata Rani को विदा कर देते हैं। और इसके बाद मैं नेक्स्ट वाले पंडाल में गया और इस पंडाल में भी मैंने देखा कि काफ़ी यूनिक सी डेकोरेशन हुई थी। वहाँ पे जो फ्लावर्स होते हैं, आर्टिफिशियल फैब्रिक के फ्लावर्स होते हैं, वो उन्होंने डेकोरेशन के लिए यूज़ किया था। ये पूरा वाइट कलर का कंप्लीट फ्लावर है जिसके परत को, डिफरेंट लेयर्स को इन्होंने निकाला है और उन पूरे लेयर से इस पंडाल को कवर किया गया है। काफ़ी मेहनत वाला ये काम था। तो इस तरह के कुछ ये फ्लावर्स के लेयर्स थे। पूरा जो पंडाल था वो वाइट कलर के फ्लावर से ही बना हुआ था, सिर्फ इनमें लाइट्स के वजह से अलग अलग इफेक्ट आ रही थी। इंटीरियर भी ये पूरा उसी फ्लावर का जो पार्ट्स है, लेयर्स हैं, उनसे ही बना हुआ है। तो काफ़ी यूनिक डिज़ाइन था ये भी और काफ़ी मेहनत से भरा वाला काम था ये।
তরে এত নিঠুর কেন মা দুর্গা মা।
टेक्निकली Maha Navmi के दिन 9 दिन की Navaratri समाप्त हो जाती है, लेकिन इतने मेहनत से बनाई हुई मूर्ति और इतने मेहनत से बनाए हुए पंडाल को लोग कुछ 1-2 दिन के लिए और रख लेते हैं। इसके बाद Mata Rani की विदाई हो जाती है। तो कुछ इस तरह से हमने घूमा अपना durga puja और ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही अपने फीडबैक मेरे साथ कमेंट सेक्शन पे ज़रूर शेयर करें। Thanks for watching.